समझ गये कि आप पूछना क्या चाहती हैं। आप तो अंतर यामी हैं। लगता है आप हमारी धर्ती पर घटने वाली घटनाओं से पीडित हो उठी हैं। हाँ पदमनाप, मैं बहुत दुखी हूं। क्यों हो रहा है ये सब, क्यों मज़ा है ये हाहाकार। प्रेम बनाया था, तो ग्रिणा क्यों बनाई। जो हो रहा है, हो सकता है वो वही हो जो स्वयम विधाता ने लिखा हो। और अपना लिखा तो स्वयम विधाता भी नहीं मिटा सकते न। हे महादेवी, हो सकता है कि ये मानव की परिक्षा हो। उसके कर्मों की परिक्षा हो पर ऐसा संसार और ऐसा मानव आपने बनाए ही क्यों नारायन जो आपकी बनाई धर्ती पर अंधेरा फेला रहा है तो आप क्या चाहती थी कि हम केवल दिन बनाते और रातरी न बनाते फिर मानव को अंधेरे उजाले का अंतर कैसे जान पड़ता विश्ण होता तो अमरित के महत्ता कैसे जानी जाती पुष्प के साथ काटे न होते तो पुष्प के सौंदार्य को कौन जान सकता पत जड़ ना आती तो वसंतर तो इतनी सुहानी कैसे लगती हमने मानव को बनाया है देवी मानव इतिहास को बनाने का कारे हमने अपने हाथों में नहीं रखा वो तो उसी पर छोड़ दिया है अभी तो उसे अपनी शक्ति का अभास हुआ है इसी से उसे न्याय न्याय, सत्य सत्य, धर्म धर्म और पाप और पुन्य की जानकारी भी होगी हमने बुद्धी दी है मानव को, विवेक दिया है उसे और यदि मानव ने विवेक से कारी नहीं किया तो यदि धर्ती पर रात्री इसी प्रकार दिन को निगलती रही तो, अंदकार प्रकाश को डस्ता रहा तो, तब, तब क्या करेंगे आप? चिंता मत कीजिये देवी, यदि असत्य और धर्म अपनी सीमा को पार कर गए, यदि धर्म की हानी होने लगी, तो हम स्वयम धर्ती पर जाएंगे, हम वचन बद्ध है, परित्राणाय साधू नाम, विनाशायच दुश्क्रताम, धर्म संस्थापनार्थाय संभवामी युगे अपनी लेला तो आप ही स्वयम जानते हैं पद्मनाप, इस प्रकार आरंभ हुआ, प्रकाश और अंधकार के युद्ध का इतिहास